राजीव रंजन जी, ऐसा तो नहीं कि एक बहुत बड़ा मुद्दा विपक्ष ने
मणिपुर के लोगों का सरकार पर विश्वास नहीं रहा है।
देखिए प्राची जी,
अपने आप गवा दिया है अविश्वास प्रस्ताव लाकर।
देखिए मुझे ऐसा लगता है ऐसे विश्लेषण के बजाय जो इंडिया है, इंडिया का जो कलेक्टिव लीडरशिप है, जो सामूहिक नेतृत्व विभिन्न राजनीतिक दलों का है और इसके संसदीय दल में शामिल अलग अलग दलों के जो नेता हैं, इन नेताओं के बीच अगर परामर्श हुआ और उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि हमें अविश्वास प्रस्ताव मणिपुर के संकट पर लाना चाहिए, तो मुझे लगता है इसमें बहुत ही अनुभवी, समझदार और जिन्होंने कई कार्यकाल बतौर मंत्री और बतौर सांसद उन्होंने अपने अपने इलाके की सेवा की है। अब सवाल ये है कि जब सर से पानी ऊपर जाने लगे, चौरासी दिन तक देश मौन हो और पूरी तरह से गृह युद्ध के कगार पर मणिपुर खड़ा हो, दुनिया के अनेक मुल्कों में प्रधानमंत्री के दौरे हो रहे हों, देश के चुनाव के जो भी राज्य हैं उन राज्यों में प्रधानमंत्री जी धुआंधार सभाएं कर रहे हों, लेकिन मणिपुर जहां उनकी सरकार है और केंद्र में उनकी सरकार होने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि उनकी नैतिक जवाबदेही इसलिए ज़्यादा थी कि उनके एक आ, कोशिश को लेकर, जिसे हम कह सकते हैं उस कोशिश का जो बैकफायर होना हुआ है वो मणिपुर का सच है।
हम्म ठीक है।
अगर एक समूह को जिनकी आबादी 50 फीसदी से ज़्यादा है, भारतीय जनता पार्टी को यह लगा कि इस वोट को सुरक्षित करने के लिए इन्हें शेड्यूल ट्राइब में शामिल किया जाना चाहिए, और इसके बाद जो व्यापक हिंसा वहां शुरू हुई है, जिस तरह से अब अराजकता की जो आग है वो पड़ोसी राज्य मिजोरम तक पहुंची, तो मुझे लगा कि ये असामान्य स्थितियां।
राजीव रंजन जी, हम्म राजीव रंजन जी, मैं इसलिए आपसे सवाल पूछ रही थी राजीव रंजन जी, मैं इसलिए आपसे सवाल पूछ रही थी, मणिपुर को लेकर आप लोग जितने गंभीर हैं, आप लोगों के जितने तीखे सवाल हैं वो सरकार से पूछे जाने चाहिए।
जी
अभी तक आप संसद में सरकार को घेर रहे थे, ऐसा लग रहा था कि आप लोग मणिपुर पर जवाब चाहते हैं, लेकिन आप भी जानते हैं राजीव रंजन जी, आप वरिष्ठ हैं, कि जब अविश्वास प्रस्ताव आता है तो सिर्फ मणिपुर के मसले पर सरकार बात नहीं करेगी। आपने तो सरकार को खुला मंच दे दिया, लोकसभा में उनके सदस्य भी ज्यादा हैं, वक्त भी उनको ज्यादा मिलेगा, उनकी ही पिच होगी और उनके ही बल्लेबाज उतरेंगे, तो वो तो अपने हिसाब से फिर चौके छक्के लगाएंगे ना। राजीव रंजन जी, कैसे मणिपुर पर सेंट्रिक रखिएगा आप उनको?
देखिए प्राची जी, नहीं मुझे ऐसा लगता है कि अपनी असफलताओं, अपनी नाकामियां,
प्राची जी,
हम्म।
अगर इसके लिए उन्हें काफी वक्त भी मिलेगा तो कोई पॉजिटिव स्टोरी आज वो बयां करने की स्थिति में नहीं है। सकारात्मक तौर पर देश में अगर उन्होंने कोई कार्य किया होता, रोजगार को लेकर, महंगाई को लेकर, राष्ट्रीय सुरक्षा के सवाल पर अपने जो राजनयिक जो उनके रिश्ते हैं, देश के आस पड़ोस के जो छोटे छोटे देश हैं, उनके साथ जो तनावपूर्ण हमारे रिश्ते हैं, उससे उनके वायदों की धज्जियां उड़ गई हैं।
जी, हम्म। ठीक है।
अगर उनके पास वक्त ज़्यादा भी होगा, मैं मानता हूं ये संसदीय कार्यवाही का ये हिस्सा है कि जिस दल के पास ज़्यादा सांसद होंगे उनको ज़्यादा वक्त मिलेगा, लेकिन सवाल है कि हम कम वक्त का बेहतर इस्तेमाल करके सरकार पर एक नैतिक दबाव बनाएंगे और परिणाम देखिए, लोकतंत्र में कई बार प्रतिरोध बेहद आवश्यक होता है।
हाँ। हम्म। जी।
आज ये पता चलना जरूरी है इस देश की जनता को कि जब मणिपुर में लोकतंत्र को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, उस समय देश के सभी दलों में चिंताएं हैं।
ठीक है। ठीक है राजीव रंजन जी, लेकिन देखिए एक मैसेज ये भी जा रहा है ना कि अब राजनीतिक इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी तक मणिपुर पर आप लोग अगर ये कह रहे थे कि आपको पूर्णकालिक चर्चा चाहिए, दो सौ सड़सठ में चर्चा चाहिए, लोकसभा में आपको पीएम का भी बयान चाहिए, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक इस्तेमाल किया जा रहा है। यही आरोप आप पर भारतीय जनता पार्टी लगा रही है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।